क्या आपकी शादी के कई साल बाद भी आपका बच्चा नहीं हुआ है? क्या आप अपने घर में बच्चे की किलकारियां सुनना चाहते हैं? क्या आपकी कोख को किसी ने बांधा तो नहीं हुआ? क्या आप कोई ऐसी विधि करना चाहते हैं जिससे आपके घर बहुत जल्द बच्चा हो जाए? दोस्तों, आपका स्वागत है Vashikaran Specialist यूट्यूब चैनल में। इस चैनल में हम आपको दिखाते हैं टोने टोटके, Vashikaran Specialist, चमत्कारी समाधान, चमत्कारी उपाय, व्रत पूजन विधि, ज्योतिष ज्ञान और बहुत सारी धार्मिक बातें। तो दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए Vashikaran Specialist चैनल को। हमारे वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। दोस्तों, आपके घर भी गूंजेगी बच्चे की किलकारियां, करे संतानहीन दंपत्ति ये उपाय। आप हमारी ये बताई गई विधि को जरूर करें और इसका इस्तेमाल करके आपके घर में भी गूंजेगी बच्चे की किलकारियां। दोस्तों, ये बहुत ही शक्तिशाली विधि है जो कि पौराणिक वेदों में से ली गई है और ये विधि आज तक कभी भी फेल नहीं हुई। तो दोस्तों, इस विधि को करने के लिए जो जरूरी सामान है वो इस प्रकार है। थोड़ा सा गुड़, एक मुट्ठी गेहूं, एक नींबू, दो लाल मिर्च, थोड़े से चावल, काला धागा, लाल कपड़ा, थोड़ी सी लकड़ियां, एक जोड़ी बच्चे के नए कपड़े। सबसे पहले लकड़ियों को जला दें, फिर लाल कपड़े पर बच्चे के कपड़े रख दें, उसके ऊपर थोड़ा सा गुड़ रख दें। अब उसको अपने सामने रखकर बैठ जाएं। काले धागे में सात गांठ लगाएं, उसको गुड़ के साथ रख दें और इस मंत्र का जाप एक सौ अट्ठाईस बार करें। ये मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम क्लीम ग्लोम देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि में तनयम कृष्ण त्वामहम शरणम गत। फिर एक मुट्ठी में चावल लेकर उसमें से आधे अग्नि को समर्पित करें और बाकी लाल कपड़े में डाल दें। अब दो लाल मिर्च हाथ में लेकर अग्नि के सात चक्र लगाएं। एक मिर्च को अग्नि में भेंट कर दें और दूसरी लाल कपड़े पर रख दें। अब लाल कपड़े में से काला धागा और गुड़ निकाल दें। बाकी सामग्री को लाल कपड़े में लपेट दें। काला धागा अपनी दाईं बाजू पर बांध लें और आधा गुड़ खा लें और आधा अपने जीवन साथी को खिला दें। इस विधि को करने से आपके यहाँ पे बहुत जल्द बच्चा हो जाएगा। दोस्तों, लेकिन इस विधि को करने के लिए कुछ सावधानियां बरतनी होंगी। इस विधि को आपको सिर्फ शुक्रवार के दिन ही करना है। अपनी माहवारी के दिनों में इस विधि का उपयोग ना करें। मंत्रों का उच्चारण सही प्रकार से करें और विधि के लिए सिर्फ नई सामग्री का ही उपयोग करें। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो जो कोई भी संतानहीन दंपत्ति बच्चे के लिए कर सकता है। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप पहली बार Vashikaran Specialist चैनल देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जुड़े रहिए Vashikaran Specialist के साथ।